रांची में हमारे ब्यूरो चीफ ब्रजेश राय ने कांग्रेस के प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष राजेश ठाकुर से खास बातचीत की है। इस दौरान उन्होंने कहा कि प्रदेश में कांग्रेस अपना दमखम दिखाने की तैयारी में जुट गई है। बुधवार को रांची के विधानसभा मैदान में कांग्रेस जन आक्रोश रैली करेगी।
JHARKHAND के इस चुनावी समर को कांग्रेस बहुत ही सधे कदमों से चलने की कोशिश कर रही है। कल यानी बुधवार को यहां पर कांग्रेस की जनाक्रोश रैली है, जिसमें कई बड़े नेता शिरकत करेंगे। हमारे साथ प्रदेश कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष Rajesh Thakur जी हैं। राजेश जी, क्या अनुमान है, क्या आप दिखाना चाहेंगे कल?
देखिए, हम ये समझते हैं जिस तरह की तैयारी है और जिस तरह से जनता में आक्रोश है, कहीं ना कहीं पच्चीस से तीस हजार लोग इस ऐतिहासिक रैली में शामिल होंगे। और ये सिर्फ प्रमंडल की रैली है, ये कोई पूरे JHARKHAND की रैली नहीं है, ये सिर्फ प्रमंडल की है और विशेषकर रांची महानगर और रांची ग्रामीण का इसमें विशेष रोल रहेगा। तो हम समझते हैं पच्चीस तीस हजार में कहीं कोई दिक्कत नहीं है। जनता जो जन आशीर्वाद यात्रा जो मुख्यमंत्री जी लेके चल रहे थे, उसके पास जन, उसके बाद जो जनता का आक्रोश बढ़ा है, उस आक्रोश को समेटने हम लोग निकले हैं और कहीं ना कहीं उसमें हम सफल होते दिखाई दे रहे हैं।
चलिए, आपकी जन आक्रोश रैली, इसको कौन-कौन से नेता प्रोमिनेंट जो हैं वो संबोधित करने मंच पर कौन नजर आएंगे?
देखिए, हमारे यहाँ जो यहाँ कल आने वाले नेता हैं, हमारे प्रदेश प्रभारी आदरणीय आरपीएन सिंह साहब होंगे, हमारे जो प्रदेश के सह प्रभारी हैं उमंग सिंघार और मैनुल हक साहब होंगे, और प्रदेश अध्यक्ष उसका पूरी तैयारी कर रखी है। प्रदेश अध्यक्ष जी तो स्वाभाविक रूप से प्रदेश के अध्यक्ष हैं, डॉक्टर रामेश्वर उरांव जी रहेंगे, और यहाँ के जो हमारे लोकसभा के प्रत्याशी रहे हैं और पूर्व केंद्रीय मंत्री आदरणीय सुबोधकांत सहाय जी रहेंगे। इस तरह तमाम बड़े नेता, स्थानीय नेता हैं, वो सब लोग रहेंगे।
कांग्रेस का डर मुख्यमंत्री रघुवर दास को सता रहा है और जाहिर सी बात है इस रैली में देखना होगा कि आखिर क्या कुछ आक्रोश उभर कर सामने आ पाता है। लेकिन बड़ी बात यह है कि ये रैली जो कल की रैली होने जा रही है, ये तैयारियां हैं, इन तैयारियों को देखकर भी आप कह सकते हैं कि बहुत ही छोटे स्तर पे ही सही लेकिन ठोस तैयारी कांग्रेस। और एक बड़ी बात यह होगी कि इसी बहाने कांग्रेस अपने विपक्षी खेमा में अपने शक्ति का प्रदर्शन भी करती हुई जरूर दिखाई पड़ेगी। कैमरा पर्सन सुरेंद्र प्रसाद के साथ ब्रजेश राय, R9 TV Ranchi.